Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmaceutics का चैप्टर नंबर थर्ड का लेक्चर नंबर वन, ठीक है ना, जिसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं pharmaceutical aids के बारे में, ठीक है। अब कुछ बच्चे सोचेंगे सर एड्स, ये एड्स बीमारी वाला एड्स नहीं है, ठीक है ना, एक एड्स बीमारी होती है, ये एड है ना, जो एड्स बीमारी होती है कैपिटल लेटर में लिखी जाती है, ये है ए I D S, यानी कि इसका मतलब होता है, शायद पहले ही मैंने कहीं बताया हो, सहायक है ना, फार्मास्यूटिकल्स यानी कि फार्मास्यूटिकल प्रिपरेशन में जो सहायक होते हैं, जो हेल्पर होते हैं, जो कौन होते हैं, हेल्पर, जो हेल्प करेंगे वो सब pharmaceutical aids के अंदर काउंट किए जाएंगे। हेल्प मतलब हमको दवाई बनानी है, उस दवाई बनाने के लिए जितनी भी चीजें हेल्प करती हैं, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स के अलावा, मेन केमिकल के अलावा जो चीज भी हम डालते हैं कि मेरी टेबलेट बन जाए, मेरा सिरप बन जाए, वो सब क्या होता है, एड्स के अंदर आता है, सहायक हेल्पर के अंदर आता है। छोटा सा हम एग्जांपल लें, हमारा जो सस्पेंशन देखा होगा उसके अंदर दवाई ऐसी तैरती हुई दिखाई पड़ती है और बाद बाकी जो मीठापन लगता है स्वीटनर डाल देते हैं, वो क्या हो गया, हेल्पर हो गया, जिससे कि कड़वी ना लगे दवाई। सिंपल एक एग्जांपल समझा हम लोगों ने। अब इसके अंदर एड्स बहुत सारे हैं, ठीक है, उन बहुत सारों के अंदर हमको केवल क्या पढ़ने हैं, organoleptics. क्या पढ़ने हैं, organoleptics, यानी कि यहां पर ऑर्गन, ऑर्गन, हमारे ऑर्गन की बात हो रही है, सेंस ऑर्गन, आंख, नाक, कान, गला, यानी कि टेस्ट, है ना। हम लोग क्या क्या कर सकते हैं, सूंघ सकते हैं, स्मेल कर सकते हैं, टेस्ट कर सकते हैं, ठीक है ना, स्मेल टेस्ट हो गया, और देख सकते हैं, ठीक है। तो कोई चीज जब देखते हैं तो कलर आ जाता है, देखने में कलर अच्छा लगता है तो colouring agent डालते हैं उसके अंदर हम लोग, है ना। बच्चे लोग कलरफुल बोतल को देख करके उनका क्या होता है, मन करता है कि हाँ हम दवाई खाएंगे। फ्लेवर, टेस्ट आ जाता है यहाँ पर, ठीक है ना। फ्लेवर में क्या आ गया हमारे पास, एक तरह से फ्लेवर में टेस्ट ना करके फ्लेवर क्या आ जाएगा, स्मेल, है ना। हम लोग कोई खास स्मेल डालते हैं कि हाँ उसका फ्लेवर आ रहा है, कहते हैं ना। और फिर sweetningagent टेस्ट आ गया हमारे पास यहाँ पर। तो organoleptics, ठीक है ना, ऑर्गन को जो ऑर्गन्स के ऊपर हमारा डिपेंड करेगा, ठीक है ना, तो ये काउंट होते हैं ऑर्गेनोलेप्टिक agents के अंदर। pharmaceutical aids के अंदर एक खास कैटेगरी होती है ऑर्गेनोलेप्टिक agents. तो मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई होगी क्या है ये organoleptics. तो आओ स्टार्ट करें हम लोग यहां पर इसको। तो देखें जरा क्या कह रहा है ये। तो कह रहा है ये pharmaceutical aids are the substances, ये वो सब्सटेंसेस हैं which have no और लिटिल फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट, जिसका या तो कोई भी इफेक्ट नहीं होगा या बहुत ही थोड़ा सा फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट। आप फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट समझते हो, हमारी बॉडी के ऊपर कुछ असर होना, ठीक है ना। ये वो सब्सटेंस होते हैं जिसका कोई भी असर नहीं होगा या बहुत थोड़ा सा असर होगा But they are essentially used, but ये बहुत जरूरी है इनका इस्तेमाल करना, essentially used in the preparation of pharmaceutical dosage form. जो हमारी डोजेस फॉर्म होती है, लिक्विड है, टैबलेट है, कैप्सूल है, उनमें इनका इस्तेमाल होना बहुत जरूरी है। लाइक टैबलेट है, इंजेक्शन है, इमल्शन है, ऑइंटमेंट है, इनको बनाते वक्त इन pharmaceutical aids का सहारा लेना पड़ता है। अब pharmaceutical aids यूज्ड एज, कैसे कैसे यूज होते हैं, एज ए प्रिजर्वेशन, हमें दवाइयों को चलाना है, दो, दो साल तीन साल है ना एक्सपायरी रहती है, तो प्रिजर्वेशन की तरह कुछ केमिकल इस्तेमाल कर लेंगे। स्टेबलाइजेशन, कोई इमल्शन है, सस्पेंशन है, स्टेबल रहे, खराब ना हो। एसिडिफिकेशन, उसको एसिडिफाई करना है। अल्कलाइजेशन, उसको अल्कलाइन करना है। सस्पेंडिंग एजेंट, सस्पेंशन बना रहे। एक्सिपिएंट, एक्सिपिएंट क्या होता है, एक्चुअली एक्सिपिएंट इन सब चीजों को बोल देते हैं, ठीक है। Then adsorption, absorption, filtration, prevention of oxidation, oxidise ना हो जाए ऑक्सीजन से मिलकर के, स्टेबलाइजेशन और कॉम्प्लेक्सेशन, तमाम चीजें हैं इसके अंदर, ठीक है ना, वो सब फार्मास्यूटिकल एड के अंदर आ जाती हैं। अब pharmaceutical aids may remain in the final product, ऐसा हो सकता है कि बनाया हमने, जो फार्मास्यूटिकल एड हमने डाला था वो जो मेरा फाइनल प्रोडक्ट बनके तैयार हुआ सिरप या टैबलेट, उसके अंदर वो पड़ा रह जाए और हम उसको खा भी लें, ऐसा भी हो सकता है, है ना। In which case they do not exert any specific action on the body. अगर वो बॉडी पे कोई भी असर नहीं डालता तो उस केस में तो ऐसा हो सकता है कि फाइनल प्रोडक्ट में हमें मिल जाए। When the product is administered, जब हम उसे खाते हैं, और दे मे गेट रिमूव्ड, या उनको प्रोसेस के दौरान डाल करके निकाल लिया जाता है during process, but come in close contact with the product at some stage. But process के टाइम पे कभी ना कभी वो, अ, जो मेरा मेन प्रोडक्ट होता है उसके साथ टच में आता जरूर है। जैसे flavouring agent है, हमने फ्लेवर के लिए क्या डाल दिया, उसमें खुशबू आ रही है केवल, अब मेन चीज है ही नहीं, खुशबू आ रही है केवल, ठीक है ना। तो इस टाइप से क्या है, दोनों कंडीशन हो सकती है। ऐसा हो सकता है फार्मास्यूटिकल एड हम को फाइनल प्रोडक्ट मिल जाए, किस कंडीशन में, जब वो मेरी बॉडी के ऊपर कोई भी असर नहीं डाल रहा होगा। अगर वो मेरी बॉडी पर कोई असर डालता है या ऐसा हो सकता है ना भी डाल रहा हो, तो भी दोनों कंडीशन में ऐसा हो सकता है कि प्रोसेस के दौरान मैंने फार्मास्यूटिकल एड को डाला और फिर वापस निकाल दिया उसे, ठीक है। Many times pharmaceutical aids are referred to as pharmaceutical necessities. Pharmaceutical helper को हम लोग फार्मास्यूटिकल की जरूरतें भी बोल देते हैं, necessities. It is essential that pharmaceutical aid should be of same quality. ये बहुत जरूरी है कि जो फार्मास्यूटिकल एड हो वो उसी क्वालिटी के होने चाहिए as therapeutic agent. Quality, quality दोनों की मतलब बहुत बेस्ट क्वालिटी होनी चाहिए। And are subject to similar quality control. और जो क्वालिटी कंट्रोल हम लोग थेरेप्यूटिक एजेंट पे लगाते हैं वही क्वालिटी कंट्रोल हम लोग इनके ऊपर अप्लाई करेंगे। Various pharmaceutical aids are classified into various category. जो pharmaceutical aids है उनको हम अलग-अलग कैटेगरी से डिवाइड कर सकते हैं, क्लासिफाई कर सकते हैं। जैसे पहला क्लासिफिकेशन मेरे पास किसके ऊपर बेस्ड है, classification based on the origin. Animal origin का हो सकता है, वेजिटेबल सोर्स यानी कि प्लांट, मिनरल या सिंथेटिक। एनिमल में लैक्टोज, जेलेटिन, बीज वैक्स, लैनोलिन आ जाता है।
प्लांट की बात करें तो स्टार्च, पेपरमिंट, टर्मरिक, ग्वारगम आ जाता है। मिनरल सोर्स की बात करें तो calcium phosphate, silica, asbestos, kaolin आ जाता है। सिंथेटिक की बात करें तो povidone, boric acid, polyethylene glycol आ जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, देखो फिर ये चैप्टर अगेन बहुत ईजी है। ठीक है, हमको सब पता है, फ्लेवरिंग, स्वीटनिंग हम सब जानते हैं, बस हमें क्या है कुछ खास एग्जाम्पल और उनके अंदर कुछ खास चीजें अगर जो है उनको हमें याद रखना है। Classification based on dosage form, liquid में डालेंगे कि सॉलिड में डालेंगे कि किसमें डालेंगे, तो उसके हिसाब से हम देखें अगर हमको डोज को एसिडिफाई करना है या अल्कलाइट करना है, बफर, बफर का इस्तेमाल होता है ज्यादातर सोल्यूशन में इस्तेमाल होगा, एब्जॉर्बेंट, एड्सॉर्बेट, एंटीऑक्सीडेंट एंड प्रिजर्वेटिव्स, जो दवाई को खराब होने से रोकेंगे, उसका ऑक्सीडेशन नहीं होने देंगे, यानी कि ऑक्सीजन बहुत जल्दी रिएक्ट कर जाता है कई केमिकल से, उस ऑक्सीजन को रिएक्ट होने नहीं देंगे। ये हमारे सिलेबस में है, कोई और चीज फालतू नहीं पढ़ेंगे जो सिलेबस वाली चीज है। डेसिकेंट, पाउडर वगैरह होता है, उसको केमिकल डालते हैं, सूखा रखता है उनको। सस्पेंडिंग एजेंट, ठीक है, सस्पेंशन बना के रखे। कलरेंट, कलर देता है। टोनिसिटी, ऑस्मोलरिटी, बॉडी के अंदर जाए तो हमारे ऑस्मोटिक बैलेंस को बरकरार रखे, ठीक है। सॉल्वेंट एंड व्हीकल, हम किसके अंदर इसको डिसॉल्व करते हैं। देन आता है ऑर्गेनोलेप्टिक एजेंट, जिसके अंदर कलरिंग, फ्लेवरिंग और sweetningagent है इन सिलेबस, यानी कि पॉइंट नंबर 10 और पॉइंट नंबर 4 ये दो हमारे कोर्स में है। ये चैप्टर नंबर थर्ड खत्म हो जाएगा, ठीक है, यही तो हमारे कोर्स में है। अब देखो कलरिंग, फ्लेवरिंग, स्वीटनिंग जानते हो उसके बारे में, यहाँ पर क्या चीज इंपॉर्टेंट हो जाएगी, कोई इनका खास क्लासिफिकेशन है या इनका कोई खास एग्जाम्पल है। फिर ऑइंटमेंट, सपोजिटरी बेसिस, डाइल्यूएंट, ठीक है, बाइंडर्स जो बाँध के रखता है, डिसइंटीग्रेशन जो पेट में जाकर के टूटने में हेल्प करेगा, लुब्रिकेंट्स, तमाम चीजें हैं, बहुत सारी चीजें आती हैं। फुल डिटेलिंग हायर जो तुम्हारी क्लास आती है, यानी कि बैचलर डिग्री आती है बी फार्म, वहां पे फिलहाल हमको केवल ये दो बातों का यहाँ पर ध्यान रखना है, इन दो चीजों को पढ़ना है। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग, जो हमारे पास ऑर्गेनोलेप्टिक में सबसे पहले क्या है, colouring agent. तो हम सबको पता है दवाइयों के टैबलेट के अलग-अलग कलर होते हैं, है ना। तो बस उसको कलर के लिए कलर का इस्तेमाल क्या होता है, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, the colouring agent are used in the dosage form to improve the attractiveness of the product. Product की अट्रैक्टिवनेस मतलब देख के अच्छा मैंगो जैसा है तो मन के अंदर लगेगा कि खा लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। Colouring agent also useful in distribution and production identification, ठीक है ना, डिस्ट्रीब्यूट करना आसान हो जाता है, प्रोडक्ट का आइडेंटिफाई करना आसान हो जाता है कि खासकर हम लोग क्या करते हैं पर्टिकुलरली इन पॉइजनस मटेरियल, जो पॉइजनस मटेरियल है उनको एक खास कलर दे देते हैं, ठीक है। अब बहुत सारी दवाइयाँ रखी है तो उस खास कलर का मतलब पॉइजनस मटेरियल ही होगा, पॉइजनस मेडिसिन ही होगा, कोई और मेडिसिन नहीं होगी। Colouring agent impart colour to dosage form, ठीक है, कलर देती है ये। Colourant has no direct therapeutic effect, इसका कोई भी डायरेक्ट थेरेपेटिक इफेक्ट नहीं होता हमारी बॉडी के ऊपर, but has a psychological effect. Psychology होता है, अच्छा मैंगो फ्लेवर जैसे दिखाई देता है, आम की तरह कलर का है ये तो, तो साइकोलॉजी जा रही है, हमारी साइकोलॉजी पे इंपैक्ट डाल रहा है ये।
There are three source of colour, three का फोर है एक्चुअली। सोर्स ऑफ कलर देखा जाए तो मिनरल, प्लांट, एनिमल और सिंथेटिक, यानी चार तरीके में हम इसको डिवाइड कर सकते हैं। तो मिनरल कलर कौन से होंगे? Only used for externally applied preparation. कौन कौन आ जाएंगे? Ferric oxide, red and yellow, carbon black, lead chromate, Prussian blue, titanium oxide, है ना। इसका इस्तेमाल क्रीम वगैरह में करते हैं, जो कि क्या करता है, यूवी लाइट, अल्ट्रावायलेट लाइट को एब्जॉर्ब कर लेता है, बहुत अच्छा होता है ये। प्लांट्स की बात करें, plant source, colour source from plant. अब हमको कितना सिंपल है, मिनरल, प्लांट, सिंथेटिक, मिनरल। अब हमको क्या करना है, इनके एग्जाम्पल पता होना चाहिए। फ्लेवोन्स, जो फ्लेवोन कैटेगरी के होते हैं, rutin, riboflavin, hesperidin, quercetin, beta carotene, yellow colour, beta carotene जो येलो कलर का होता है, saffron and alizarin reddish yellow, other alizarin, anthocyanin, chlorophyll, carotenoids, है ना, अल्फा कलर तो बीटा कैरोटिनॉइड्स ऐसे होते हैं, इंडिगो डाई फ्रॉम इंडिगोफेरा टिंक्टोरिया, ठीक है। तो ये प्लांट से मिलने वाले हमारे पास क्या आ गए, कुछ colouring agent आ गए हमारे पास। एनिमल सोर्स में ये दो इंपॉर्टेंट है, याद होने चाहिए। Tyrian blue from glands of snail, snail की ग्लैंड से मिलता है ये वाला colour. Cochineal and insect containing a bright red colour, carmine, carmine acid, है ना, जो कलर होता है उसको हम बोलते हैं कार्मिन एसिड का होता है, वो रेड कलर का होता है। और ये कौन सा होता है इंसेक्ट, कोकस कैक्टाई। कौन सा इंसेक्ट है ये, कोकस कैक्टाई। तो ये थोड़े से इंपॉर्टेंट नाम जैसे Indigofera tinctoria, Tyrian blue, cochineal, यहां पर ये थोड़े से नाम वगैरह याद करने वाली चीजें, बात बाकी तो चार चार कैटेगरी बना करके एग्जाम्पल सबके याद कर लोगे, खेल खत्म हो जाएगा इसमें। सिंथेटिक के अंदर तीन कैटेगरी बड़ी फेमस है, कैरामल, कोलतार और लेक डाइस, ठीक है। अब सिंथेटिक को कैटेगराइज किया हुआ तीन कैटेगरी का, तीन उसके आधार पर, colour permitted for food, drugs and cosmetics, ठीक है ना, colour permitted for drugs and cosmetics, यानी कि ऐसे कलर जो तीनों में अप्लाई होंगे, ऐसे कलर जो ड्रग एंड कॉस्मेटिक में अप्लाई होंगे। Colour permitted for externally applied drugs cosmetic, जो सिर्फ एक्सटर्नली ड्रग्स और कॉस्मेटिक के लिए होते हैं। ये ड्रग और कॉस्मेटिक, कॉस्मेटिक तो ऊपर आया था, ड्रग जो हम खा सकते हैं वो भी है, लेकिन इसके अंदर जो ड्रग हम लोग केवल क्या कर रहे हैं, एक्सटर्नली अप्लाई कर रहे हैं। तो इस तरह से तीन कैटेगरी में हम इसको डिवाइड करते हैं, ठीक है। ऐसे कलर जो डाल सकते हैं हम लोग फूड में, ड्रग्स में, कॉस्मेटिक में। ऐसे कलर जो ड्रग और कॉस्मेटिक में डालेंगे, खाने में नहीं डालेंगे। ऐसे कलर जो सिर्फ ड्रग और कॉस्मेटिक में डालेंगे, जो ऊपरी तौर से अप्लाई की जाती है। बात समझ में आई, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर हम लोग ये तीन कैटेगरी है, इनको फटाफट वो कर लेते हैं। डाई की बात हो रही थी, कोलतार डाई वाली बात है, इसको हम लोग इनसॉल्युबल डाई भी, सॉरी सॉल्युबल डाई भी कहते हैं। डिराइव्ड फ्रॉम पेट्रोकेमिकल, ये याद रखेंगे कहां से डिराइव होता है ये, पेट्रोकेमिकल जो सॉल्युबल डाई होती है। Exhibit colour by transmitted light, देखो कलर जो होता है एक होता है ट्रांसमिटेड, उसके अंदर से आर पार होती हुई जाती है, ठीक है ना, ठीक है। तो वो ये कलर किस लाइट का कौन सा फिनोमेना यहां पे होता है, ट्रांसमिशन।
वाटर सॉल्युबल डाई, ये कैसी है? वाटर सॉल्युबल है, ध्यान रखेंगे। कोलतार कलर्स, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स होते हैं ये कोलतार जो हमने ऊपर डिस्कस कर रखा है, इसके अंदर कौन कौन आ जाते हैं? Naphthol blue black, brilliant blue, resorcin brown, sunset yellow, tartrazine, amaranth, green ash, orange जी, है ना, commonly used in medicated shampoo, soap and ointment. तो देखा जाए तो ये अपने पास एक क्या है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। कोलतार क्या है, सॉल्युबल डाई के अंदर आते हैं। इस तरीके से इनको कॉम्बिनेशन में याद कर लेंगे हम लोग। देन लैक पिगमेंट, लैक बड़ा अजीब सा नाम लगता है, लैक क्या है, पिगमेंट तो समझ में आता है, कलर चीज, तो लैक कुछ नहीं है। लैक कलर और lac pigment is basically insoluble, ध्यान रखना ये सॉल्युबल थे, insoluble in nature and colour through dispersion. ये कलर को डिस्पर्स करते हैं, जैसे प्रिज्म, प्रिज्म क्या करता है, कलर को फैला देता है, तो ये भी क्या करते हैं, पिगमेंट कलर को फैला देते हैं। इसे टकराने के बाद कलर क्या होगा, डिस्पर्स हो जाता है, उसमें ट्रांसमिट होता हुआ जाता है, अंदर से होता हुआ गुजरेगा, ठीक है, जो एब्जॉर्ब हो जाएगा, जो लाइट निकल जाएगी वही हमको दिखाई पड़ेगा, ठीक है ना। पता ना, जो लाइट हमारी आंखों में पहुंचती है वही हमको दिखाई पड़ता है। मान लो यहां से लाइट आई, इस हाथ ने कुछ लाइट एब्जॉर्ब कर ली, जो यहां से निकल के पहुंचेगी वही तो लाइट दिखाई पड़ेगी हमको केवल, तो वही उसी चीज का ये चीज दिखाई पड़ेगी हमको। Lacs are produced through precipitation of soluble dye with some metallic salt, aluminium and calcium. तो ध्यान रखना, लैक को प्रोड्यूस करने के लिए हम लोग एल्यूमिनियम और कैल्शियम साल्ट का इस्तेमाल करते हैं, प्रेसिपिटेट करके बनाते हैं। इनसॉल्युबल होते हैं वाटर में, ये हमने यहाँ पे भी देख लिया इनसॉल्युबल है, इसीलिए क्योंकि इनसॉल्युबल है, so choice for oil, fats and lipid formulation. जो ऐसे फॉर्मुलेशन होते हैं जिनके अंदर ऑयल होता है, फैट होता है, लिपिड होता है, उन केस में हम लोग क्या इस्तेमाल कर लेंगे, लैक पिगमेंट इस्तेमाल कर लेंगे, क्योंकि ये इनसॉल्युबल एंड वाटर है। तो किसमें सॉल्युबल होगा ये, ऑयल, फैट और लिपिड्स में। Only alumina lac permitted for use in FDC, food drug and cosmetic में इस्तेमाल होने के लिए केवल कौन है, एल्यूमिना लैक को ही अलाउ किया गया है। बात समझ में आ रही है? सिंथेटिक भी हो गया। कैरामल आते हैं, कैरामल क्या होता है? Caramel it is a dark brown material obtained from thermal application on carbohydrate, ठीक है ना। डार्क ब्राउन मटेरियल होता है, आता कहां से है, कार्बोहाइड्रेट को हम लोग हीट कर देते हैं, धीमी धीमी आंच में धीरे धीरे एक लगातार हीट करते हैं, और इसी को हम लोग क्या कहते हैं, बर्न्ट शुगर कहते हैं, जला हुआ चीनी। इसी को कैरामल की तरह, मतलब हम लोग कलर की तरह क्या कर लेते हैं, इस्तेमाल कर लेते हैं। सर्टिफाइड कलरेंट्स, इसका मतलब क्या है, देखो कलर तो बहुत सारे अवेलेबल हैं, और एक कुछ कलर ऐसे हैं कि हम कुछ ही खास कॉस्मेटिक में इस्तेमाल कर सकते हैं, हमने देखा था पीछे कैटेगरी कर रखी थी इसकी, ठीक है ना। कुछ कलर खास में इस्तेमाल कर सकते हैं, कुछ को खास में इस्तेमाल कर सकते हैं, हर कलर को हर जगह इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो all colouring agent used in pharmaceutical formulation must be approved and certified by FDA as per drug and cosmetic act 1940। Certified होना पड़ेगा, बल्कि हर एक फार्मास्यूटिकल एड को सर्टिफाइड होना पड़ेगा। बात समझ में आई ना? flavouring agent, हमें क्या देंगे, फ्लेवर देंगे।
तो इनका मेन काम क्या है, मेन काम क्या हो जाएगा, आप हमको पता है फ्लेवर दे रहे हैं तो जो एक बैड स्मेल है या एक कड़वापन की स्मेल देख के लगता है कि यार यार बड़ी गंदी सी दवाई होगी, ये सब चीजें क्या होती हैं, छुप जाती है, मास्क हो जाती हैं। The flavouring agent are included to improve the taste of product, product का टेस्ट, ठीक है, either by providing more pleasant taste, या तो उसको बहुत अच्छा टेस्ट बन जाएगा, मैंगो फ्लेवर कर, कर दिया जाएगा, या कोई एरोमा खुशबू दे दी जाएगी, और by masking the unpleasant taste. दो तरीके हो सकते हैं, या तो कोई टेस्ट दे दिया जाए, या उस दवा का कोई टेस्ट था अनप्लीजेंट, कड़ुआ सा गंदा सा, उसको हम क्या कर दिया गया, मास्क कर दिया गया, उस टेस्ट को खत्म कर दिया गया flavouring agent डाल करके, ठीक है। मेक मेडिसिन पैलेटेबल, पैलेटेबल मतलब खाने लायक, पैलेटेबल कोई चीज होती है जो उसको खाने लायक बना दिया जाए, तो पैलेटेबल वर्ड फार्मेसी का है, ध्यान रखना। मेडिसिन को क्या कर देता है, ये पैलेटेबल बना देता है। Flavouring agents, aroma molecules plus carrier, जो flavouring agent होते हैं ये एरोमा खुशबू के साथ साथ कैरियर मतलब कि एक तरह से व्हीकल का इस्तेमाल भी करते हैं और फॉर्मुलेशन में सॉल्यूट्स को लेकर के डिसॉल्व करने का भी काम करते हैं, है ना भाई। flavouring agent डाल रहे हैं, कोई फ्लेवर डाल रहे हैं मीठा कर, मीठे के अलावा मान लो मैंगो फ्लेवर डाल रहे हैं, ठीक है, तो जब डिसॉल्व करते हैं उसके साथ साथ ये कैरियर का भी कोई और भी चीज अपने साथ सॉल्यूट वगैरह डिसॉल्व करके हम लोग इसका काम चला सकते हैं एज अ सॉल्वेंट, ठीक है ना। Flavouring agent may be classified as, classified as, इसको हम कैसे क्लासिफाइड कर सकते हैं, natural, artificial, natural and artificial. फिर वही आ गया, पहले की तरह कैटेगरी आ गई। तो नेचुरल के अंदर बात करें प्रिपेयर्ड फ्रॉम एक्सट्रैक्शन, जैसे कि डिस्टिलेशन कर लेंगे, एक्सट्रूजन कर लेंगे, सॉल्वेंट एक्सट्रूजन कर लेंगे, जिस तरह से हम लोगों ने कहां पढ़ा था फार्माकोग्नोसी में पढ़ा था ना, एक्सट्रैक्ट निकालते हैं, पढ़ा था हर्बल वाले में, वैसे यहां से हम क्या कर रहे हैं, निचोड़ निकाल लेंगे, क्या कर लेंगे, निचोड़ निकाल लेंगे। ड्रॉबैक क्या है, नेचुरल flavouring agent अनस्टेबल है, ये अनस्टेबल है, टूट फूट के खत्म हो सकते हैं। अनस्टेबल मतलब डिकम्पोज हो जाएंगे, टूट जाएंगे, टूट जाएंगे तो इनका टेस्ट खत्म होने की संभावना बनी रहती है। एग्जाम्पल देख लें, इसके बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। सीट्रस ऑयल सबसे ज्यादा स्टेबल होता है, इसीलिए सीट्रस संतरे वाले फ्लेवर ज्यादा आते हैं। एनाइस, कार्डमम है ना, इलायची, wild cherry, lemon, orange, orange sweet और पेपरमिंट, ठीक है ना। अब इसके अंदर ये फैमिली के नाम दे रखे हैं, रुटेसी, रोजेसी, ये थोड़े से तुम लोग क्या कर लोगे, याद कर लोगे। ये हम लोगों ने फार्माकोग्नोसी में भी थोड़े से याद किए हैं। तो फिलहाल हमारे पास क्या आ गए, कुछ एग्जाम्पल आ गए नेचुरल के। आर्टिफिशियल की बात करें तो mixture of synthesised aroma chemical that may be identified to natural flavour. Mixture होता है सिंथेसाइज्ड एरोमा जो हमने खुद से बनाया हुआ है, ठीक है, that may be identical to, बिल्कुल आइडेंटिकल होता है, एक समान होता है किसके, नेचुरल फ्लेवर के। जब तुम सूंघोगे खाओगे तो ऐसा लगेगा कि हम कुदरती खा रहे हैं, है ना। जैसे कि हम लोग क्या पीते हैं, अपना स्लाइस वगैरह पीते हैं या फेंटा वगैरह पीते हैं या फ्रूटी वगैरह पीते हैं, तो क्या लगता है कि यार आम खा रहे हैं, तो बिल्कुल नेचुरल फ्लेवर देता है। Artificial flavours are usually stable, ये स्टेबल होते हैं, हैव ग्रेटर कंसिस्टेंसी, मतलब एक समान रहते हैं, कम ज्यादा नहीं होंगे, कम ज्यादा मतलब इनकी पावर कम ज्यादा नहीं होती है, and decrease impact from raw material changes.
ठीक है, रॉ मटेरियल जो हम लोग यूज करते हैं दूसरे, उसका इंपैक्ट इसके ऊपर ज्यादा नहीं आता है। The flavour for pharmaceutical product consisted of volatile. कौन कौन से फ्लेवर हम लोग इस्तेमाल करते हैं आर्टिफिशियल में? Volatile oils like anise, clove, fennel, lemon, orange, wintergreen oil और of the separated fraction such as menthol, thymol और कैम्फर। ये सारी वैरायटीज हम लोग आर्टिफिशियल तौर पे इस्तेमाल करते हैं। एग्जाम्पल है ये। अब ठीक है, इसमें एग्जाम्पल क्या क्या आ जाएगा, जैसे कि अपने पास क्या है, ये फ्लेवर आ गए, benzaldehyde, cinnamic aldehyde, coumarin, ethyl methyl ketone, ये इनके केमिकल नेम आ गए। ठीक है, फ्लेवर आ गए, केमिकल नेम आ गए। बात समझ में आ रही है? ये जो केमिकल्स हैं ये आर्टिफिशियल flavouring agent की तरह काम करेंगे। बात मैंने कहा ना, इसमें तुमको सब पता है, जनरल बातें लिख लोगे। यहां पर क्या चीज इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्पल। क्या चीज इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्पल्स। आगे आते हैं। हम्म, ठीक है, ये हो गया हमारे पास नेचुरल एंड आर्टिफिशियल फ्लेवर। अब ये ऐसे हैं जो दोनों का कॉम्बिनेशन है। Natural and artificial flavour system in which natural flavours are combined with artificial flavour, यानी कि ऊपर के जो दोनों थे उन दोनों को हम लोग क्या कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे to enhance the flavour balance and fullness. मान लो हमें नेचुरल रखना है, उसमें थोड़ा सा वो नेचुरल गड़बड़ हो सकता है, वही कैटेगरी का थोड़ा सा आर्टिफिशियल डाल लेंगे तो दोनों को बैलेंस कर लेता है ये। ठीक है, अब एक कैटेगरी है हमारे पास फ्लेवर इनहेंसर्स और पोटेंशिएटर्स। तो क्योंकि अब मैंने क्या कहा, एक है ऑलरेडी वो कम पड़ सकता है तो दूसरा डाल लिया हमने। तो फ्लेवर को इनहेंस करने वाला, किसी की क्षमता को बढ़ाने वाला, पोटेंशिएटर, उसकी क्षमता को बढ़ा दे, जो ऑलरेडी है उसको क्षमता को क्या कर दे, इंप्रूव कर दे। These are most often employed to enhance the flavour. These include sugar, carboxylic acid, citric acid, malic acid and tartaric acid. Common salt, NaCl का इस्तेमाल हो सकता है, amino acids, amino acid derivative जिसमें monosodium glutamate, MSG, spices, pepper, मिर्ची वगैरह, और मोनोअमोनियम ग्लिसराइजिनेट। तो ये वो केमिकल है जो ऑलरेडी जो मेरे पास flavouring agent है उसको क्या कर देगा, ये इंप्रूव कर देगा, उसकी क्षमता, उसकी शक्ति को बढ़ा देगा, उसकी ताकत को बढ़ा देगा। बात समझ में आई? तो देखो बड़े छोटे छोटे टॉपिक है, कोई कुछ ज्यादा कुछ है ही नहीं, हमें क्या याद करना, होते क्या है, कोई अगर वैरायटी है, कोई क्लासिफिकेशन है तो जैसे कि नेचुरल और आर्टिफिशियल और उनके अंदर दिए हुए एग्जाम्पल्स। ठीक है, sweetning agent की बात कर लें अगर हम लोग, तो स्वीटनिंग क्या है, टेस्ट मीठा होता है इनका। तो स्वीटनिंग में सिर्फ मीठे टेस्ट वालों की बात होगी। Taste is again chemical sense and its appreciation result from the contact between the taste, है ना। मतलब ये लाइन थोड़ी बोल रहा है कि टेस्ट भी क्या है, सेंस करते हैं हम लोग, आ, एक केमिकल सेंस है, केमिकली जीभ पर डाल दो केमिकल का रिएक्शन होता है जिससे हमें मीठा कड़वा लगता है। ठीक है, कहां से आता है, जब ये टेस्ट प्रोसेस कहां से स्टार्ट होती है, जब कोई केमिकल हमारे कहां लगता है, टेस्ट बड में, इन द ओरल कैविटी। ये लाइन चाहो तो छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सिंपल सी बात बता रहा है भाई, जब कोई चीज खाते हैं और जब हमारा जीभ में टेस्ट बड्स होते हैं ना, सबको पता होगा, ठीक है, उन पे जब कोई चीज टच होती है तो हमको टेस्ट लगता है। तो चार प्राइमरी टेस्ट हैं हमारे पास, चार प्राइमरी, ओके, वो कुछ आंख में चला गया था, आगे देखते हैं। तो चार तरह के टेस्ट होते हैं ना हम लोग, मीठा, कड़ुआ, खट्टा और नमकीन, ये चार टेस्ट हमको जीभ में लग जाते हैं जाकर के। Are recognized and all other taste are considered to be admixtures of one और मोर। और बाकी सारे क्या एडमिक्सचर होते हैं, मिक्सचर होता है, किसी दो का, किसी तीन का, चारों का मिलाकर कोई अजीब सा टेस्ट बन जाता है, ठीक है। और more fundamental taste in varying degree, अलग अलग डिग्री के रहते हैं। बेसिक ये चार हैं, इन्हीं चारों से मिलकर के अलग अलग वैरायटी बन जाती है। जो हमको इन चारों के अलावा कोई टेस्ट जो लगता है वो एक साथ दो या दो या तीन बर्ड्स काम करते हैं अलग अलग टेस्ट के, उसके हिसाब से हमें एक अलग तरह का टेस्ट फील होता है। Sweeteners are often classified as either, either caloric और नॉन कैलोरिक। जो स्वीटनर्स होते हैं, जो मिठास देते हैं, उनकी दो कैटेगरी है, कैलोरिक एनर्जी देने वाली और नॉन कैलोरिक जो एनर्जी नहीं देती है। कैलोरिक जो एनर्जी देगी, नॉन कैलोरिक जो एनर्जी नहीं देती है। Non caloric sweetening agents are preferred for diabetic patient. जो नॉन कैलोरिक होता है जिसमें एनर्जी नहीं होती, वो हम प्रीफर करते हैं डायबिटिक पेशेंट के लिए, ठीक है ना। कहीं ना कहीं sweetning agent थोड़े से तुम लोगों ने अगर, अ, अभी जस्ट पढ़ के आ रहे हो तो ट्वेल्थ में हम लोगों ने इसको पढ़ा हुआ है, हमारे पास ट्वेल्थ में ये sweetning एजेंट का टॉपिक है थोड़ा सा, ठीक है। तो, अ, देखो sweetning एजेंट क्या है, caloric, contraindicated in diabetic patient. जो कैलोरिक है ये हमको किसमें नहीं देने होते हैं, डायबिटिक पेशेंट को नहीं देने होते हैं। कौन कौन से हैं, सक्रोज, फ्रक्टोज और डी ग्लूकोज को हम लोग एज अ या टेबल शुगर जो होती है उसको हम लोग कैलोरिक या कैलोरिक sweetning एजेंट के तौर पे काम कर सकते हैं। नॉन कैलोरिक या शुगर फ्री जो आती है अपने पास, ठीक है, उनमें कौन कौन आता है, सैक्रीन, सबने इसका नाम सुना होगा, 500 गुना ज्यादा मीठी, यानी कि टेबल शुगर के 500 दाने और इसका एक दाना बराबर हो जाएगा। अनप्लीजेंट आफ्टर टेस्ट, खा लो उसके बाद कई बार कड़वा सा लगता है, ये मीठा लगेगा फिर कड़वा लगता है, ठीक है। इसका रीजन होता है कुछ लोगों के जो अंदर टेस्ट बड्स होते हैं वो कुछ थोड़े से इसके, अ, खाने के बाद ना कुछ अंदर के जो टेस्ट बड्स होते हैं वो अलग तरीके से काम करते हैं, तो ये कई बार क्या है अनप्लीजेंट होता है आफ्टर टेस्ट। एस्पार्टेम 200 गुना ज्यादा मीठा है ये सक्रोज से, और अनस्टेबल इन सॉल्यूशन, सॉल्यूशन में अनस्टेबल है। एसल्फेम के 200 गुना ज्यादा मीठा है, ठीक है ना, हीट के लिए स्टेबल है, यानी कि अगर हीट हो जाएगा तो टिका रहेगा, खराब नहीं होगा। साइक्लामेट सोडियम, साइक्लामेट 30 गुना ज्यादा क्या है, मीठा है। सॉर्बिटॉल ये पॉलीऑल्स हैं, और सक्रोलो, आ, सुक्रालोज है जो 600 गुना ज्यादा मीठा है सुक्रोज से। तो आओ इनको बारी बारी से एक बार देख लें जरा। अब क्या कह रहा था, commonly used sweeteners in the pharmaceutical industries are sucrose, glucose, fructose, sorbitol and glycerine, ठीक है। जो सबसे ज्यादा कॉमनली इस्तेमाल होते हैं वो ये इस्तेमाल होते हैं फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में, है बहुत सारे लेकिन ज्यादातर ये इस्तेमाल होंगे। मैनिटॉल को हम लोग च्यूएबल टेबलेट में डालते हैं, ठीक है, ये लेस हाइग्रोस्कोपिक होता है, जो चबाते हैं ना टेबलेट भाई, क्योंकि पानी जल्द ज्यादा नहीं सोखेगा, मान लो टेबलेट खुली भी रखी है तो जल्दी से नम नहीं होगी। बात समझ में आ रही है? आगे आते हैं।
नाउ शुगर, तो अब देखें जरा शुगर की क्या बात है, यानी कि हमने जो ऊपर एग्जाम्पल पढ़े उनकी बारी बारी से बात कर लें। शुगर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Sugar such as cane sugar, गन्ने का जो शुगर होता है, ग्लूकोज विद और विदाउट कॉम्प्लीमेंट्री कंपाउंड्स, ठीक है ना, लाइक सॉर्बिटॉल, मतलब शुगर जो केन शुगर है या ग्लूकोज है अपना कॉम्प्लीमेंट्री कंपाउंड के साथ या उसके बिना, कॉम्प्लीमेंट्री कंपाउंड उसको सपोर्ट करते हैं जैसे कि सॉर्बिटॉल या glycerine, have been used as sweetening agent from the very beginning. Very beginning मतलब समझ सकते हैं हम लोग, जब से ये मैन्युफैक्चरिंग का काम स्टार्ट हुआ है और sweetningagent का काम स्टार्ट हुआ है डालने का, तब से हम लोग इसका इस्तेमाल कर रहे हैं as a sweetening agent. Sugar coating was an ancient technique. Sugar coating है ना, चाशनी में डुबा दो, शुगर कोटिंग हो जाती है किसी चीज की और खिला दो फिर मीठा लगता है। एंड सिंपल सिरप, सिरप है ना, चाशनी बनाई उसी के अंदर डाल दिया तो क्या हो गया, सिरप बन गया वो। Simple syrup has been used as vehicle, vehicle मतलब इसके अंदर हम लोग सॉल्यूट को घोलेंगे, डिसॉल्व करेंगे। फॉर मैनी ओरल प्रिपरेशन, कई सारी ओरल प्रिपरेशन के लिए। Sugar often comprise of appreciable portion of solid dosage form such as tablet. Sugar जो है कंप्राइज, शुगर होता है कई सारी सॉलिड डोजेस फॉर्म में, ज्यादातर क्या होती है सॉलिड में पाउडर भी आ गया अपना, टैबलेट भी आ गई, तो ज्यादातर अपने टैबलेट्स में ये पाया जाता है। Cane sugar is stable between pH 4 to 8, ये बड़ा अच्छा इसका है, पीएच हमारी पूरी बॉडी में स्टेबल रहेगा ये। And is generally used along with glycerine और सॉर्बिटॉल, ये ग्लिसरीन और सॉर्बिटॉल के साथ में इस्तेमाल होता है, which reduces its tendency to get crystallized, है ना, बॉडी के अंदर जाकर के क्रिस्टलाइज होने से इसको रोकते हैं। Liquid glucose prepared by partial hydrolysis of starch is also very suitable for sweetening of liquid preparation. अब ये प्रिपरेशन दे दी, सिंपल लिख सकते हैं हम लोग, liquid glucose is also a suitable sweetening agent, ठीक है। ओके, बनता किससे वो बता दिया कि पार्शियल हाइड्रोलिसिस करते हैं हम लोग स्टार्च की, उससे क्या बनता है, लिक्विड ग्लूकोज बन जाता है। Chief drawback with all sugar, सबसे ज्यादा खामियाँ क्या है, is there liability of microbial growth, है ना, चीनी जहाँ होगी वहाँ पे माइक्रोब्स बहुत जल्दी ग्रो कर जाते हैं। This is the chief, mark करेंगे इसको। सबसे ज्यादा खामी क्या है इसकी? Sugar such as lactose and maltose have very limited sweetening power, उसकी बहुत ही कम स्वीटनिंग पावर होती है, and as such the same are required to be used in large amount. अगर हम इन्हीं को ही केवल ले लें, लैक्टोज ही डालना है हमें तो बहुत ज्यादा मात्रा में डालना पड़ेगा। तो देख सकते हैं ये भी कहीं ना कहीं क्या है, एक तरह से फेलियर में <coughs> सॉरी फेलियर में आ गया कि हम इनका अकेले इस्तेमाल नहीं करेंगे। सक्रोज, शुगर की बात होगी, लैक्टोज माल्टोज की बात होगी, सक्रोज की बात करते हैं। A low molecular weight, weight काफी कम होता है, carbohydrate has been traditionally used as sweetening agent, काफी समय से, पुराने समय से इस्तेमाल हो रहा है। Because of several advantages associated with it, कई सारे एडवांटेजेस इसके साथ। It is very soluble in water, stable over pH range 4 to 8, increase viscosity which impart a product of pleasant texture in the mouth, है ना, विस्कोसिटी बढ़ा देता है, गाढ़ा गाढ़ा कर देता है, सिरप वगैरह थोड़ा गाढ़े रहेंगे तो अच्छा लगता है, मुँह के अंदर जाता है तो, तो कहीं ना कहीं सक्रोज हमारा एक बेटर ऑप्शन है कंपेयर टू लैक्टोज और maltose.
शुगर के अंदर खामी क्या थी? माइक्रोबियल ग्रोथ की थी। Sucrose can not use in diabetic patient, sucrose can not be used in diabetic patient. Polyhydric alcohol, sorbitol, mannitol and to some extent glycerine, और कुछ हद तक glycerine have sweetening property and can be used in preparation for diabetic patient, और इसको हम लोग डायबिटिक पेशेंट में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जनरल बातें थी, तो यहाँ पे तीन पॉइंट जो मैंने नोट करवाए हैं ये वाले खास करके क्या ड्रॉबैक है ये पक्के से मार्क करेंगे। आर्टिफिशियल स्वीटनर्स की बात करें, सैकरीन जो ऊपर हमने पढ़े थे, तो क्या कह रहा है, artificial sweeteners are used in very small amount. ये लिखावट है, अगर आ गया कि आर्टिफिशियल स्वीटनर के बारे में लिखो तो टेबल बनाने से काम नहीं चलेगा ना, तीन नंबर में थोड़ा सा टेबल बना के फिर ये लिखना पड़ेगा, ठीक है। Artificial sweeteners are used in very small amounts of these substance, और थोड़ा सा अमाउंट चाहिए होता है, can make formulation appreciably sweet, काफी हद तक मीठा कर देते हैं। आर्टिफिशियल स्वीटनर्स इंक्लूड कौन कौन आते हैं इसके अंदर, सैक्रीन, एस्पार्टेम, साइक्लामेट्स, एसल्फेम के और एसल्फेम। अब सैक्रीन की बात करें, सैक्रीन सबने सुन रखा होगा कि मिठाई वाले जो होते हैं वो इस्तेमाल करते हैं, थोड़ा सा डालो बहुत ज्यादा मीठा बना जाता है। तो saccharin is marketed as saccharin sodium, market में कैसे आती है ये saccharin sodium, in which the hydrogen in NH group, इसके फॉर्मूले में जो एनएच होता है, ठीक है, उसका जो हाइड्रोजन होता है, ये वाला जो एच होता है, वो रिप्लेस हो जाता है किससे, सोडियम से, तो बन गया हमारा saccharin sodium. And which is the crystalline form also has two molecule of water of crystallization, और इसका जो क्रिस्टलाइन फॉर्म होता है उसमें दो मॉलिक्यूल यानी कि dot two H two O भी साथ में रहता है। Sodium saccharin can be easily prepared by dissolving, कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं, सैक्रीन को in equimolar quantities of aqueous sodium hydroxide, है ना, सैक्रीन ले लेंगे, साथ में क्या ले लिया, NaOH, जितने मोल ये वन मोल ये लेंगे तो वन मोल ही ये ले लेंगे, ठीक है। फॉलोड बाय क्रिस्टलाइजेशन, बाद में इसको क्रिस्टलाइज करवा देंगे, सॉलिड फॉर्म में कर देंगे। Sodium saccharin is nearly 200 times more soluble in water in comparison to saccharin. Saccharin के कंपैरिजन में सोडियम सैक्रीन 200 गुना ज्यादा सॉल्युबल होती है सैक्रीन के कंपैरिजन में। सैक्रीन इज नियरली 450 से 500 टाइम्स sweetener. Saccharin does not undergo metabolism, ये बॉडी में जैसी जाती है वैसी निकल आती है, इसीलिए बॉडी में किसी भी टाइप की कैलोरिक एनर्जी नहीं देती तो मोटापा नहीं आता है, ठीक है, इसका मेटाबॉलिज्म बॉडी में नहीं होता है, ध्यान रखना। And its potential for causing cancer, but इसका इस्तेमाल भी बहुत ज्यादा नहीं है क्योंकि ये कैंसर कॉजिंग है, ये determining factor for its use, क्योंकि ये कैंसर कॉज करता है और ये इसका एक डिटरमाइनिंग फैक्टर है, लिमिटेड फैक्टर है, इसको मतलब बहुत ज्यादा इस्तेमाल करने में रोक लग गई इसके, क्योंकि ये कैंसर कॉज करता है। कार्सिनोजन होता है due to cyclohexanamine formation possible by gut, possibly by gut, यानी जब खा लेते हैं तो गट में जाकर के, अ, कार्सिनोजन, अ, साइक्लोहेक्साइलामाइन का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। बिटर आफ्टर टेस्ट होता है, ये भी इसके दो ड्रॉबैक आ गए, कार्सिनोजन होता है और बिटर आफ्टर टेस्ट होता है, जो इसको कहीं ना कहीं लिमिट करते हैं बहुत ज्यादा इस्तेमाल से। बात समझ में आ रही है? तो हम लोग जनरल बातें पढ़ रहे हैं। नाउ एस्पार्टेम, एस्पार्टेम की बात करें 200 times sweeter than sucrose, aspartame undergo metabolism, ये मेटाबॉलिज्म हो जाता है। देखो आर्टिफिशियल की बात आई, कौन मेटाबॉलिज्म हुआ कौन मेटाबॉलिज्म नहीं हुआ। Producing phenylalanine and the phenylalanine metabolism is a problem in person with phenylketonuria. तो जिसको अगर फिनाइल कीटोन्यूरिया है, एक बीमारी होती है, उसको हम एस्पार्टेम नहीं दे सकते। साइक्लामेट या sodium cyclamate 30 times as sweet as sugar, 30 गुना ज्यादा क्या होता है, स्वीट होता है। Carcinogenic so banned in USA, ये क्या है, कार्सिनोजेनिक होती है, कैंसर कॉजिंग होता है, इसीलिए यूएसए में बैंड है। No after taste, after taste में कोई बिटर विटर नहीं लगता है, सही रहता है। सुक्रालेज 600 गुना ज्यादा स्वीटर है, ए सल्फेस अप्रोक्सीमेटली 200 टाइम ज्यादा स्वीटर है, और मोनो अमोनियम ग्लिसराइजिनेट, ठीक है ना, used in liquid oral preparation. तो ये इसकी कुछ जनरल बातें थी। सैकरिन ज्यादा इंपॉर्टेंट था, ठीक है। और इस तरीके से हमारे पास ऑर्गेनोलेप्टिक खत्म हो जाता है। और ये क्या है, <laughs> पता ही होगा तुम लोगों को, ठीक है, ठीक है। तो ये उन बच्चों के लिए है जिनको पता चल चुका है, अच्छी बात है, ठीक है। ऐप को डाउनलोड पक्का कर लें सब लोग, बेशक सब्सक्राइब मतलब पे, कोर्स को पे नहीं करना कोई बात नहीं, लेकिन सब्सक्राइब जरूर कर लें, डाउनलोड को पक्का करके रखें। समय आने पे बहुत जल्द जब एग्जाम का समय टाइम पास में आएगा तो हम लोग उसमें टेस्ट सीरीज कुछ लॉन्च करेंगे, जिसमें सबका फायदा होगा थोड़ा सा, ठीक है ना। तो अब ये पता ही है सबको कि हमारे ऐप में क्या-क्या चीजें हैं। और एक चीज इंपॉर्टेंट जो सबको बताना चाहूंगा मैं, जिसको किसी को नहीं पता है, मेरे नोट्स यूट्यूब के हर एक लेक्चर में मेरा नोट्स होते हैं, हर एक लेक्चर में उसके डिस्क्रिप्शन में जाकर के, ठीक है ना। तो लेक्चर और नोट्स जिससे का काम चल सकता है वो आराम से लेक्चर नोट्स से पढ़ करके यूट्यूब से अपना बढ़िया काम कर सकता है। फर्दर आगे प्रैक्टिस करनी है तो ऐप को डाउनलोड करेंगे और वहां से बहुत सारी प्रैक्टिस तुमको मिल जाएगी। अब क्या काम करना है, इसको टॉपिक को रिवाइज करना है और क्या करना है, बार-बार पढ़ना है। एग्जाम्पल ज्यादा से ज्यादा याद कर लेंगे, ठीक है। फिलहाल तो अभी दो दो एग्जाम्पल याद करके चलेंगे, मेन मेन डेफिनेशन, उनके कोई वैरायटीज और जो एग्जाम्पल्स हैं। क्लियर है? तो क्या करना है, revision. Okay, all the best.